Hello everyone, good morning to all. I am Pooja and welcome back to Parcham. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Weekly CA Weekly Current Affairs, जहां पर हम डिस्कस करेंगे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई से लेके फोर्थ ऑफ जून तक के इंपॉर्टेंट इवेंट्स, लेकिन शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। कोई भी न्यूज़ अगर आप लॉन्ग देखना चाहते हैं, किसी भी टर्मिनोलॉजी को समझना चाहते हैं, तो आपको डेली सीए फॉलो करना पड़ेगा जो कि सेवन ए एम आता है। अभी केवल हम टू द पॉइंट डिस्कशन करेंगे और यहाँ पे आप लोगों की सहूलियत के लिए मैंने हर एक जो टॉपिक है उसको, अ, अलग-अलग सेग्रीगेट कर लिया है। अपॉइंटमेंट अलग, awards, state news, national news, ऐसा करके अलग-अलग हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे इस पूरे हफ्ते के इंपॉर्टेंट डेज, इंपॉर्टेंट डेज और उनकी थीम्स के ऊपर चर्चा करेंगे। वीडियो के एंड में क्या होगा, आपको 25 क्वेश्चंस का एक क्विज मिलेगा। 25 क्वेश्चन का एक क्विज मिलेगा जिससे पता चलेगा आपके रिवीजन के बारे में। उस क्विज को अटेंड करना और आपका जो भी स्कोर होता है वो स्कोर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और क्वेश्चन ऑफ द डे भी होगा जिसका आंसर भी आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। अब बात करेंगे पीडीएफ के बारे में, तो पीडीएफ आपको वेबसाइट से मिल जाएगी, तो वेबसाइट से पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं वीकली सीए की। एक बच्चे ने एक, अ, कमेंट किया था कि कैसे नोट्स बनाए, प्रिंट आउट ले लें क्या डेली सीए का, तो मैंने उसको सजेस्ट किया था, देखिएगा पूरे, अ, लगभग छः आठ महीने का Current Affairs या मैक्सिमम वन ईयर का Current Affairs तो आपको पढ़ना ही पड़ता है जब आप किसी एग्जाम में बैठते हैं। ठीक है, मान लेते हैं कि जुलाई के महीने में आपका एग्जाम है, तो आप लोग ने जो Current Affairs पढ़ना शुरू किया होगा वो लगभग June 2022 से पढ़ना शुरू किया होगा, तभी कहीं जाके जुलाई 2023 तक के आपको Current Affairs पढ़ने, क्योंकि जुलाई के महीने में पेपर है तो प्रॉबेबली जो होता है वो जून तक का सीए आपको वहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, तो एक साल का आपको वहाँ पे सीए पढ़ना होगा। अब एक साल के अगर आप Current Affairs देख रहे हो और उन सब के प्रिंट आउट लेके बैठे हुए हो तो इतनी बड़ी बुक आप छाप सकते हो और उसको पढ़ना भी बड़ा झंझट हो जाता है। तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि आप वीकली जो सीए है, अ, सॉरी, अ, हमारा जो मंथली सीए है उसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर लो, प्रिंट कराना है तो उसका प्रिंट करा लो, और हमारा जो डेली सीए आता है ना, डेली सीए आप अटेंड करो और आपको जो हेडलाइंस मिलती है ना, आप हेडलाइंस को कॉपी में नोट डाउन कर लो। तो एक छोटी सी कॉपी ले लीजिए आप 50 पेजों की और उसमें हेडलाइंस को नोट कर लो। तो हेडलाइंस नोट करने से क्या होगा, आप उनको आसानी से रिवाइज कर सकते हो जब आप बैठने जा रहे होगे कहाँ पर, आपके एग्जाम में, क्योंकि इतने पूरे एक साल के Current Affairs को उस समय रिवाइज करना नॉट पॉसिबल, लेकिन हेडलाइंस को रिवाइज करना पॉसिबल होता है। तो आप हेडलाइंस को नोट डाउन करना शुरू कर दो, बाकी डेली सीए अटेंड करो। प्रिंट आउट किसी का निकालना है तो आप मंथली का निकालो, और मैं तो आपको ये सजेस्ट करूँगी आप या तो सवाल ले लिया करो, सवाल, या फिर आपका जो हमारा ईयरली सीए, ईयरली सीए तो अब निकल चुका है, अब अगले साल ही आएगा, तो जो सवाल है उसमें भी आपको जो है 300 क्वेश्चन या 400 क्वेश्चन मिल जाते हैं जो कि सीए से रिलेटेड होते हैं। इतनी चीज़ें कर लोगे तो काफ़ी है, आपको डेली के सीए का प्रिंट आउट निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, सो स्टार्ट कर लेते हैं हम यहाँ पर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई से लेके फोर्थ ऑफ जून तक के इंपॉर्टेंट इवेंट्स को।
सबसे पहले है important days. Twenty of May को सेलिब्रेट किया गया मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे। इस दिन की शुरुआत बेसिकली जर्मनी का एक एनजीओ है जिसका नाम है वॉश यूनाइटेड, उन्होंने इस दिन की शुरुआत 2014 में की थी। पहली बार इस दिन को 2014 में सेलिब्रेट किया गया था। और यहाँ पर थीम क्या है, 2023 की थीम रखी है making menstruation a normal fact of life by 2030। Next है वर्ल्ड हंगर डे। अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट भी यूनाइटेड नेशन ने पब्लिश की थी, याद आया, मैंने आपको बताया था हंगर हॉटस्पॉट के बारे में, जिसमें म्यांमार, अफगानिस्तान, पाकिस्तान का नाम था। ठीक है, तो world hunger day 28 of May को सेलिब्रेट किया जाता है, जिसकी थीम थी celebrating sustainable solution to hunger and poverty. क्या है? Celebrating sustainable solution to hunger and poverty. अब देखिएगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में जो 2022 में पब्लिश हुआ था, 121 नेशन में भारत का जो रैंकिंग था वो 107 नंबर पे था। अब ये अगला जो दिन मैं बता रही हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट डे है, 29th of May international day of UN peace keeper 2023। हमारे देश के तीन जो सोल्जर हैं, जो हमारे सैनिक रहे हैं, शहीद हो गए हैं, जो इस पीस कीपिंग फोर्स में काम करते हुए, उनको मेडल भी दिया है, है ना। इस बात को भी मैंने सीए में डिस्कस किया था। तो international day of UN peace keeper 29th of May को मनाया जाता है, जिसकी थीम क्या थी? Peace begin with me. Basically United Nation की जितनी भी कंट्रीज है जो उसमें मेंबर है, उन सब की फोर्सेस से यूएन पीस कीपिंग फोर्स बनती है और किसी भी कंट्री में जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट चल रहे होते हैं वहाँ पे इनको डिप्लॉय किया जाता है। 1948 में मिडिल ईस्ट में पहली बार इस फोर्सेस को डिप्लॉय किया गया था और ये सेवेंटी फिफ्थ ईयर ऑफ ऑपरेशन हो चुके हैं यूएन पीस कीपिंग फोर्स के। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई को वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे भी मनाया। इस दिन की शुरुआत 2004 में की गई थी और थीम क्या है? Your digestive health, a health gut from the start. Next है twenty ninth of May international Everest day. इस दिन को मनाया जाता है नेपाल के द्वारा। ठीक है, इस दिन को कौन सेलिब्रेट करता है? नेपाल करता है। International Everest day twenty ninth of May. 29 मई को क्या हुआ था? 29 मई को 1953 में सर एडमंड हिलेरी न्यूजीलैंड के और तेंजिंग नोर्गे शेरपा नेपाल के, इन दोनों ने समिट किया था माउंट एवरेस्ट पे और ये माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे। साथ ही साथ एडमंड हिलेरी की जो डेथ है वो 2008 में हुई थी, तब से ही इंटरनेशनल एवरेस्ट डे एग्जिस्टेंस में आया। थर्टीथ मई, 30 मई को गोवा स्टेटहुड डे था, क्योंकि गोवा को एक राज्य का दर, दर्जा, राज्य का जो स्टेटस है वो थर्टीथ ऑफ मई 1987 में दिया गया था।
ये 1510 से 1510 से ये पोर्चुगल टेरिटरी था। अल बुकर ने बीजापुर के जो राजा थे आदिल शाह, उन्हें डिफीट करके गोवा पे कब्जा किया था। तो गोवा बहुत लंबे समय तक, जब तक ऑपरेशन विजय नहीं होता 1961 में, तब तक ये पोर्चुगल टेरिटरी था और स्टेटहुड का दर्जा इसे 1987 में 30 मई को दिया। इसलिए थर्टीथ ऑफ मई को हम गोवा स्टेटहुड डे मनाते हैं। Most important day world no tobacco day thirty first of May को मनाया। अभी रिसेंटली आपको मैंने बताया था, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने एक नोटिफिकेशन भी इशू किया था कि जितने भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म है वो भी यहाँ पे वार्निंग इंक्लूड करेंगे अपनी सीरीज, अपनी मूवीज़ में ना। तो world no tobacco day thirty first of May को मनाया गया। World health organisation W H O इस दिन को मनाता है, सेलिब्रेट करता है। थीम क्या है? We need food not tobacco. First June, first June को वर्ल्ड मिल्क डे था। 2001 में इस दिन की शुरुआत हुई थी। एंजॉय डेयरी इसका थीम है। फिर सेकेंड ऑफ जून को क्या था? तेलंगाना फॉर्मेशन डे था। हम सभी को पता है तेलंगाना हमारा सबसे नया बना हुआ स्टेट है और 2014 में ये आंध्रा से अलग होके बना था। थर्ड जून को था वर्ल्ड बाइसिकल डे और इसकी थीम क्या थी? Riding together for sustainable future. तो ये पूरे हफ्ते के इंपॉर्टेंट डे हमने देखे हैं। अब बात करेंगे हम कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स पे अलग-अलग टॉपिक वाइज। सबसे पहले अपॉइंटमेंट्स हम देख लेते हैं। तो आइए देखेंगे, सबसे पहले है अश्विनी कुमार। अश्विनी कुमार को यूको बैंक का MD and CEO appoint किया गया है। अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट के द्वारा अप्रूवल दिया गया और ये अश्विनी कुमार है, इन्हें एमडी एंड सीईओ बना दिया गया है यूको बैंक का। ठीक, इनका टेन्योर फर्स्ट जून से स्टार्ट हुआ है और ये इनका टेन्योर इनके परफॉर्मेंस के आधार पर फर्दर एक्सटेंड किया जा सकता है। फिलहाल तीन साल के लिए इन्हें अपॉइंट किया है। UCO bank United Commercial Bank के नाम से जाना जाता था पहले, पब्लिक सेक्टर बैंक है, 1943 में बना था और कोलकाता में इसका हेड ऑफिस आपको मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे अजय यादव। अजय यादव को एमडी बनाया है solar energy corporation of India limited. SECI के एमडी कौन बन गए हैं? अजय यादव बन गए हैं। एसईसीआई एक मिनी रत्न category central public sector enterprises है और 2011 में इसका फॉर्मेशन किया गया था। अगले व्यक्ति बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है, अमरेंदु प्रकाश। ये है अमरेंदु प्रकाश, इन्हें चेयरमैन बनाया है सेल का। Steel authority of India limited के चेयरमैन कौन बन गए हैं? अमरेंदु प्रकाश बन गए हैं। ठीक, और सेल के बारे में आप सभी को पता है, अभी फिलहाल जो सीईओ हैं वो सोमा मंडल है। नेक्स्ट बात करेंगे हम पी उपाध्याय। पी उपाध्याय को director general of naval armament बनाया है। Director general of naval armament कौन बन गए हैं? पी उपाध्याय बन चुके हैं।
नेक्स्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, जिनको मैं इंपॉर्टेंट कह रही हूँ वो किसी सेट में है, ठीक है। टीसीएस, तो टीसीएस के नए सीईओ कौन बन गए हैं? के कीर्ति वसन बन गए हैं और ये ओल्डेस्ट, अ, कह सकते हैं ओल्डेस्ट सीईओ है, ओल्डेस्ट एम्प्लॉय है टीसीएस के, जो कि सीईओ बने हैं यहाँ पे के कीर्ति वसन। हुआ क्या है? तो हुआ यह है कि राजा, अ, राजेश गोपीनाथन, राजेश गोपीनाथन का टेन्योर जो था वो फर्दर एक्सटेंड किया गया था for the period of 5 year. मार्च 2022 में इनके टेन्योर को बढ़ाया गया था 2022 से 2027 तक के लिए, लेकिन अभी अचानक से उन्होंने स्टेप डाउन कर दिया, रेजिग्नेशन दे दिया राजेश गोपीनाथन ने। तो उनके बाद के कीर्ति वसन को जो है वो सीईओ बनाया है टीसीएस का। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे हम, ये भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है क्योंकि हम बात कर रहे हैं हमारे सीबीसी के बारे में, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, केंद्रीय सतर्कता आयोग, जो कि सारे डिपार्टमेंट पे, एजेंसी पे, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस पे निगरानी रखते हैं, कहीं भ्रष्टाचार तो नहीं हो रहा। तो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, और यहाँ पे अपॉइंट किया गया है किसे? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। और ये अपॉइंटमेंट कौन करता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा की जाती है। तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव हमारे नेक्स्ट सीबीसी है। सीबीसी किस कमेटी की रिकमेंडेशन से बना है? तो के संथानम कमेटी की रिकमेंडेशन से बना है और ये लोग अपनी रिपोर्ट भी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को ही सबमिट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, ये है हमारे CAG, comptroller and auditor general of India, CAG है। तो कैग गिरीश चंद्र मुर्मू है और इन्हें रीइलेक्ट किया गया है as a external auditor of W H O for a 4 year. तो जो हमारी अल-, मतलब विश्व की इंटरनेशनल लेवल पे बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, डब्ल्यू एच ओ है, I L O है, है ना, तो ये जो बड़ी ऑ-, अ, एजेंसीज होती हैं, ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, उसमें भी तो ऑडिटिंग की ज़रूरत होती है। तो अलग-अलग कंट्री के जो ऑडिटर होते हैं उनको अपॉइंट किया जाता है। तो गिरीश चंद्र मुर्मू को रीइलेक्ट किया गया है external auditor of W H O for the 4 year. इसके पहले भी ये रह चुके हैं 2019 से 2023 तक, अब 2024 से 2027 तक भी कैग जो हमारे हैं वो एक्सटर्नल ऑडिटर रहेंगे डब्ल्यू एच ओ के, और इन्होंने I L O के भी एक्सटर्नल ऑडिटर के रूप में काम किया है। नेक्स्ट है ये है सचिन तेंदुलकर, और इन्हें स्माइल एम्बेसडर बनाया गया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा इनके स्वच्छ मुक्त अभियान के लिए, एकनाथ शिंदे के द्वारा यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है विथ सचिन तेंदुलकर। नेक्स्ट बात करेंगे हम कॉप 28 एडवाइजरी कमेटी के बारे में। तो 31 मेंबर है इस कॉप 28 एडवाइजरी कमेटी में, और इनमें से केवल और केवल एक भारतीय है, वो है मुकेश अंबानी। तो मुकेश अंबानी जी ने ज्वाइन किया है कॉप 28 एडवाइजरी कमेटी। हम सभी को पता है कॉप 28 मतलब conference of party to the United Nation framework convention of the climate change, ये यूएई में होनी है। और इस एडवाइजरी कमेटी, इस एक्सपर्ट पैनल में 31 मेंबर है, जिनमें एकमात्र भारतीय मुकेश अंबानी है। ठीक, नेक्स्ट बात करेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रिसेंटली अपॉइंटमेंट किया गया है CJ of Himachal Pradesh high court. तो हिमाचल प्रदेश हाई COURT के चीफ जस्टिस कौन बन गए हैं? एम एस रामचंद्र राव बन गए हैं। कौन बन गए हैं? एम एस रामचंद्र राव बन गए हैं, और इन्होंने रिप्लेस किया है सीजे अमजद सैयद को।
नेक्स्ट बात करेंगे, अगले व्यक्ति हैं Anshumali Rastogi. Anshumali Rastogi India represent to the global civil aviation organisation. अब जो इंटरनेशनल बॉडीज होती हैं उसमें हर एक कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वहाँ पर। तो एक इंटरनेशनल बॉडी जिसका नाम है आई सी ए ओ, मतलब इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेड ऑफिस आपको मॉन्ट्रियल कनाडा में देखने को मिलेगा। तो इसी आई सी ए ओ के मेंबर इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए किसे चुना गया है? अंशुमाली रस्तोगी को चुना गया है। ठीक है, तो ये कुछ अपॉइंटमेंट्स थी जो पूरे हफ्ते की इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट थी। अब बात करते हैं अवार्ड्स के बारे में। तो रिसेंटली यहाँ पे अबू धाबी यास आइलैंड में I I F A 2023 award distribute की गए, international Indian film academic award. इसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है ऋतिक रोशन को, इनकी जो मूवी थी विक्रम वेधा उसके लिए, और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया है आलिया भट्ट को गंगूबाई के लिए। वहीं बेस्ट फिल्म थी दृश्यम 2 और बेस्ट डायरेक्टर थे आर माधवन। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे एम्स। एम्स नागपुर पहला एम बन गया है हमारी कंट्री का जिसे एन ए बी एच एक्रेडिटेशन मिला है। अब ये N A B H accreditation क्या है? National accreditation board for hospital. ठीक है, कोई भी हॉस्पिटल में सर्वे करने के बाद वहाँ पे पेशेंट की सिक्योरिटी क्या है, हेल्थ केयर फैसिलिटी क्या है, ऑर्गेनाइजेशन की इफिशियंसी क्या है, कई सारे पैरामीटर के बाद ये सर्टिफिकेट दिया जाता है। तो हमारी कंट्री का पहला एम्स बन गया है जिस नागपुर एम्स, जिसको ये सर्टिफिकेशन दिया गया है। इस सर्टिफिकेशन की शुरुआत 2006 में की गई थी, नई दिल्ली में हेड ऑफिस है। नेक्स्ट बात करेंगे हम यहाँ पर रामचरितमानस सॉन्ग वर्ल्ड का सबसे लंबा समय तक गाया जाने वाला सॉन्ग बन गया है। 138 आवर्स एंड 41 मिनट्स एंड 2 सेकेंड इसको गाया गया और इसे Guinness world book of record में जगह मिली है। आइए हम पूरी न्यूज़ समझते हैं। Shri Ramcharitmanas become the longest song in the world, जिसे 138 आवर 41 मिनट एंड 2 सेकेंड तक गाया गया है। और ये किसने किया है ये काम? डॉक्टर जगदीश पिल्लई ऑफ वाराणसी, और इनका नाम Guinness world book of record में शामिल किया गया है। नेक्स्ट है फिफ्टी सेवन्थ नंबर के ज्ञानपीठ अवार्ड। हमने पहले भी डिस्कस किया है इनके बारे में। ये है गोवा के राइटर दामोदर मौजो। ये, अ, इन्हें 57 नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड दिया है। इन्होंने कई सारी बुक को कोंकणी भाषा में और इंग्लिश भाषा में भी पब्लिश किया है। इनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिल चुका है। साथ ही साथ ही सेकेंड नंबर के, अ, व्यक्ति हैं गोवा से जिनको ज्ञानपीठ अवार्ड मिला। इसके पहले 2008 में रविंद्र केलकर को, जो कि गोवा से थे, उन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड दिया था। तो फिफ्टी सेवन्थ नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड किसे मिला है? श्री दामोदर मौजो को मिला है। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है अबाउट ज्ञानपीठ अवार्ड, जिसकी शुरुआत 1961 में हुई थी और पहली अवार्ड 1965 में दिया गया था जी के शंकर कुरूप को।
चलिए नेक्स्ट बात करेंगे हम कांस फिल्म फेस्टिवल के बारे में। तो recently Cannes film festival conclude हुए हैं और कांस फिल्म फेस्टिवल में दिया जाने वाला जो सबसे बड़ा सम्मान होता है वो होता है Palme d'Or। Palme d'Or highest prize होता है और ये प्राइज किसको मिला है? तो एक तो मिला है माइकल डग, माइकल डगलस को, जिसके बारे में मैंने पहले भी बताया था आपको, माइकल डगलस को। और इसके अलावा थर्ड वीमेन डायरेक्टर जिनको ये अवार्ड मिला है वो हैं Justine Justine Triet, Anatomy of a Fall के लिए। नेक्स्ट है six edition FICCI smart city summit recently New Delhi में कंक्लूड हुई है। Six edition FICCI smart city summit recently New Delhi में कंडक्ट हुई है और इसमें कुछ इनोवेशन अवार्ड भी दिए गए हैं। तो जो मुंबई में चलने वाली बेस्ट है, मतलब बेस्ट की बसेज है, Brihan Mumbai electric supply transport undertaking, इन्हें स्मार्ट मोबिलिटी कैटेगरी में अवार्ड दिया गया है by FICCI, federation of Indian chamber of commerce and industries. Okay, next बात करेंगे कुछ बुक्स के बारे में। सो, पहली बुक है, बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बुक को लॉन्च किसने किया है? शशि थरूर ने। और इस बुक के राइटर कौन है? डॉक्टर विजय। तो डॉक्टर विजय दर्दा की नई बुक है रिंग साइड और इसको रिसेंटली शशि थरूर के द्वारा लॉन्च किया गया है। और डॉक्टर विजय कौन है? तो ये चेयरमैन है editorial board of Lokmat media group के, जिनके द्वारा इस बुक को, और एमपी भी रह चुके हैं, इस बुक को लिखा गया है रिंग साइड। नेक्स्ट है Goa Raj Bhavan launches first book under governor scheme. तो कई सारी गवर्नर की स्कीम्स रिलीज होती हैं, तो उसकी एक बुक तैयार की गई है जिसका नाम है नई पहल। क्या नाम है बुक का? नई पहल, जिसे लॉन्च किया गया है। और गवर्नर कौन है? P S Sreedharan Pillai. Next है एनटीआर। एनटीआर कौन है? तो एनटीआर एक एक्टर, एक डायरेक्टर और एक पॉलिटिशियन रहे हैं और एक बहुत लंबे समय तक आंध्रा के चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं। तो इनकी बर्थ एनिवर्सरी मतलब सेंचुरी हुई है, अभी सौ साल हुए हैं, तो इसलिए एक बुक को यहाँ पे लॉन्च किया गया है जिस बुक का नाम है एनटीआर अ पॉलिटिकल बायोग्राफी। और इस बुक के ऑथर कौन है? रामचंद्र मूर्ति हैं। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे ओबिचुरीज के बारे में, कुछ डेथ्स के बारे में। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं डॉक्टर वेद कुमारी घई। ये कौन है? एक संस्कृत स्कॉलर है और जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी के संस्कृत डिपार्टमेंट की हेड भी रह चुकी हैं। इन्हें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा सोशल वर्क के लिए पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया था 2014 में और इनका निधन हो गया है डॉक्टर वेद कुमारी घई। अब बात करेंगे नेक्स्ट स्टेट न्यूज़। ओके, सबसे पहली न्यूज़ क्या है यहाँ पे? एनजीईएल मतलब NTPC ग्रीन एनर्जी लिमिटेड और यूपीआर वीयूएनएल उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड, इन दोनों ने मिलकर एमओयू साइन किया है लखनऊ में और ये दोनों मिलकर रिन्यूएबल एनर्जी पावर पार्क को सेटअप करने वाले हैं। ठीक है, एमओयू क्या होता है? मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है और एमओयू कोई लीगल बाउंडिंग नहीं होती है, इसको कभी भी ब्रेक किया जा सकता है, जबकि एमओए जो होता है वो लीगल होता है। किसी एक बच्चे ने एमओयू और एमओए के बारे में डिफरेंस मुझसे पूछा था तो मैंने उसको कमेंट में आंसर भी किया था। नेक्स्ट बात करेंगे इस ब्रिज के बारे में।
Bandra Versova sea link bridge, जिसका नाम चेंज करके कर दिया जाएगा वीर सावरकर सेतु। ये बात महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी के द्वारा कही गई है। नेक्स्ट है नमो शेतकरी महासम्मान निधि योजना, इसको भी महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है और इस सम्मान निधि के अंतर्गत जो भी स्टेट के फार्मर्स हैं उनको हर साल छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के ज़रिए। और सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पीएम किसान निधि स्कीम चलती है उससे तो छः हज़ार रुपये किसानों को तीन इंस्टॉलमेंट पे मिलते हैं। मतलब जो महाराष्ट्र राज्य के फार्मर्स हैं उनको छः और छः बारह हज़ार रुपये यहाँ पे हर साल मिलेगा फाइनेंशियल असिस्टेंट। ओके, नेक्स्ट है अहमदनगर। अभी अहिल्याबाई होलकर जी की एनिवर्सरी थी, बर्थ एनिवर्सरी, तो एकनाथ शिंदे जी ने अनाउंस किया है कि अहमदनगर का नाम चेंज करके अहिल्याबाई होलकर नगर किया जाएगा। अब बात करेंगे उड़ीसा राज्य के बारे में, तो यहाँ पे नवीन पटनायक जी के द्वारा एक स्कीम लॉन्च की गई जिसका नाम है Odisha for artificial intelligence and artificial intelligence for youth. तो ये स्कीम किसकी है? उड़ीसा गवर्नमेंट की है। उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा एक और स्कीम लॉन्च की गई जिसका नाम है मोघरा। मोघरा मतलब होता है माय हाउस, और इसका मकसद है कि कच्चे हाउस को पक्के हाउस में कन्वर्ट करना, जिससे रूरल फैमिलीज जो हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं, वो तीन लाख रुपए तक का लोन यहाँ पे ले सकते हैं और इजी इंस्टॉलमेंट में विद इन द टेन ईयर्स उसको रिटर्न किया जा सकता है। तो मोघरा स्कीम और artificial intelligence for youth, Odisha for artificial intelligence, ये दोनों स्कीम उड़ीसा गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं। ठीक है, मोघरा के बारे में तो बता ही दिया मैंने आपको। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे कुछ नेशनल न्यूज़ के बारे में। तो फर्स्ट नंबर पे है ट्वेंटी एथ ऑफ मई को क्या हुआ था? ट्वेंटी एथ ऑफ मई को प्राइम मिनिस्टर मोदी ने लॉन्च किया था, इनॉग्रेट किया था न्यू पार्लियामेंट हाउस। और इस नई पार्लियामेंट बिल्डिंग के बारे में मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया है। ये ट्रायंगुलर शेप की बिल्डिंग है। विमल पटेल जिसके आर्किटेक्ट है। इसमें लोकसभा सिटिंग कैपेसिटी 888 है और राज्यसभा सिटिंग कैपेसिटी 384 है। इसको 888 को फर्दर एक्सटेंड कर सकते हैं 1272 तक, और मतलब ये ज्वाइंट सिटिंग के लिए है। ठीक है, इसमें तीन द्वार हैं, ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार एंड कर्म द्वार। जैसा कि हमने कहा था, लोकसभा जो है वो पिकॉक थीम पर है और राज्यसभा जो है वो लोटस थीम पर है। ठीक है, लगभग 970 करोड़ की लागत के साथ इसे बनाया गया है और कॉन्ट्रैक्टर कौन था? टाटा प्रोजेक्ट यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर था। इसके अलावा जो सेंगोल है, तो लोकसभा के जो स्पीकर है उनकी चेयर के पास सेंगोल को भी इंस्टॉल किया गया है। जो हमारा पुराना बिल्डिंग था, पुराना बिल्डिंग के जो डिज़ाइनर थे वो सर एडविन लुटियन थे और सर हार्वर्ड ब्रेकर थे। 1927 में हमारा ओल्ड पार्लियामेंट बिल्डिंग बनके तैयार हुआ था। नेक्स्ट बात करेंगे अटल भूजल योजना के बारे में। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अटल भूजल योजना को दो साल के लिए बढ़ा दिया है। अटल भूजल योजना 2019 में शुरू की गई थी और 2025 तक के लिए ये योजना बनाई गई थी। इसको फर्दर टू ईयर के लिए एक्सटेंड किया है, मतलब इस स्कीम को अब 2027 तक रन किया जाएगा। ठीक है, इसमें पट, अ, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनकी बर्थ एनिवर्सरी थी, तब 25 दिसंबर 2019 को अटल भूजल योजना लॉन्च की गई थी, जिसका मकसद क्या है, इसको बेसिकली जल जीवन मिशन के अंदर लॉन्च किया था और ग्रा-, ग्राउंड वाटर इंप्रूव करना, मैनेजमेंट करना इसका मकसद है। नेक्स्ट है reward, rejuvenating watershed for agriculture resilience through innovative development, reward. तो रिवॉर्ड अभी न्यूज़ में था क्योंकि इसे वर्ल्ड बैंक का असिस्टेंट प्राप्त है, वर्ल्ड बैंक की मदद से पूरा प्रोग्राम रन हो रहा है। नेक्स्ट है दिव्य कला शक्ति प्रोग्राम। तो यहाँ पे देखेंगे आप वाराणसी में, वाराणसी के Rudraksh convention and culture centre में दिव्य कला शक्ति का आयोजन किया गया। ये, अ, 2019 से इस फेस्टिवल का मतलब इस प्रोग्राम का आयोजन किया जा रहा है। यहाँ पर जो हैंडीकैप्ड पर्सन होते हैं, जो पर्सन होते हैं जिनके साथ डिसेबिलिटी है, उनको जो टीचर शिक्षा देते हैं, उनके जो गार्जियंस होते हैं, उनकी कला का प्रदर्शन करने के लिए बेसिकली इस मेले का आयोजन किया जाता है ministry of social justice and empowerment के द्वारा। नेक्स्ट है गोवर्धन योजना। तो अभी गोवर्धन पोर्टल को लॉन्च किया है और गोवर्धन पोर्टल को लॉन्च किया है किसने? जल शक्ति मंत्रालय ने। गोवर्धन का फुल फॉर्म क्या है? Galvanising organic bio agro resource Dhan, Gobardhan का फुल फॉर्म है। गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा एक portal launch, unified portal launch किया है। गोवर्धन स्कीम को 2018 में लॉन्च किया गया था, ठीक है, under Swachh Bharat mission Gramin phase 2। Next है हेल्थ मिनिस्ट्री ने रिसेंटली एडवाइजरी जारी की है कि anti tobacco warning compulsory on OTT platform under cigarette and other tobacco product act 2004। ये बात यहाँ पे आपको याद रखनी है। Next, recently prime minister Modi ji के द्वारा इंडिया की पहली rare earth permanent magnet produce facility को लॉन्च किया गया, इनाग्रेट किया गया है विशाखापट्टनम में। यहाँ पर क्या होगा, रेयर अर्थ परमानेंट मैग्नेट को तैयार किया जाएगा विशाखापट्टनम में, और जिसका उपयोग कहाँ पे किया जाता है, हमारे सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में, स्पेसक्राफ्ट में, शिप्स में इस रेयर अर्थ परमानेंट मैग्नेट का यूज़ होता है। नेक्स्ट है Araku coffee and black pepper, इन दोनों को ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट दिया है किसने? अपेडा ने। अपेडा का मतलब क्या है? Agriculture and processed food product export development authority APEDA है। इन दोनों ने Andhra Pradesh, Visakhapatnam district of Andhra Pradesh, Araku coffee and black pepper को ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन दिया, जिससे किसानों को फेयर प्राइस भी मिलेगा और इनकी मार्केट वैल्यू भी इंक्रीज होगी और एक्स्ट्रा मतलब जो हमारे इंटरनेशनल ट्रेड है उसमें भी मदद होगी। अबाउट अपेडा आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। Ministry of commerce and industry के अंदर काम करने वाली बॉडी है, 1987 में बनी थी, नई दिल्ली में हेड ऑफिस है। नेक्स्ट है यूनियन कैबिनेट के द्वारा रिसेंटली सिटीज 2.0 प्रोग्राम को परमिशन दे दी है। सो सिटीज का फुल फॉर्म क्या है? City investment to innovate, integrate and sustain. ये ministry of housing and urban affairs और फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी और यूरोपियन यूनियन की मदद से ये प्रोग्राम रन किया जा रहा है। ये प्रोग्राम 4 सालों का है, 2023 से लेकर 2027 तक। इसका मकसद है वेस्ट मैनेजमेंट करना, अ, क्लाइमेट ओरिएंटेड रिफॉर्म करने, इसके अलावा इंस्टीट्यूशनल स्ट्रेंथिंग और नॉलेज का प्रचार करना।
नेक्स्ट बात करेंगे इंटरनेशनल न्यूज़ के बारे में। सो, सबसे पहले है टर्की, है ना, तो यहाँ पे इसकी कैपिटल अंकारा है और इसके प्रेसिडेंट बन गए हैं कौन? इनके प्रेसिडेंट बन गए हैं Recep Tayyip Erdogan. Recep Tayyip Erdogan जो है वो प्रेसिडेंट बन गए हैं टर्की के और लायरा यहाँ पे करेंसी है। नेक्स्ट बात करेंगे बोला अहमद तिनुबू। बोला अहमद तिनुबू राष्ट्रपति बने हैं, सिक्सटीन नंबर के प्रेसिडेंट बने हैं नाइजीरिया के, और इनकी सेरेमनी में, इनकी सेरेमनी में पहली बार हमारे कंट्री के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह भी शामिल हुए थे। Okay, first ever visit of Indian defence minister to Nigeria. Nigeria की कैपिटल अबूजा है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट का ये नेशन है। नेक्स्ट बात करेंगे बाल्टिक नेशन लातविया के बारे में, और लातविया की कैपिटल रीगा है और लातविया के नए प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं एडगर, एडगर रिंकेविक्स। तो ये तीन राष्ट्रपति हैं अलग-अलग कंट्रीज के। नेक्स्ट है, ये है चमन लाल जी, और ये पहले इंडियन ओरिजिन हैं जो कि लॉर्ड मेयर बने हैं बर्मिंघम में। Okay, next very important appointment for us, हम बात करने वाले हैं world meteorological organisation. World meteorological organisation Geneva में अभी रिसेंटली इलेक्शन कंडक्ट हुए थे। किस चीज़ के इलेक्शन थे? प्रेसिडेंट, तीन वाइस प्रेसिडेंट और एक जनरल सेक्रेटरी। तो यहाँ पे प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो प्रेसिडेंट बने हैं अब्दुल्ला अल मैंदोस। अब्दुल्ला अल मैंदोस जो है, अ, इन्हों, इन्हें चुना गया है मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट मतलब डब्ल्यू एम ओ का head for the period of four years. ये डायरेक्टर रहे हैं यू ए ई की जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट थी उसके डायरेक्टर रह चुके हैं ये। नेक्स्ट बात करेंगे वाइस प्रेसिडेंट, तो हमारा जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसके डायरेक्टर जनरल मृत्युंजय महापात्रा को वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है। इसके अलावा अगर बात करेंगे सेक्रेटरी के बारे में, तो यहाँ पे पहली बार, पहली बार किसी फीमेल सेक्रेटरी बनाई गई है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन में। तो अर्जेंटीना की सेलेस्टो साउलो, इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, अर्जेंटीना की हैं सेलेस्टो साउलो, इन्हें बनाया गया है secretary general world meteorological organisation W M O का, और ये पहली फीमेल सेक्रेटरी हैं for the period of four years, चार सालों के लिए। नेक्स्ट है दुबई। दुबई ने सेट किए हैं कुछ गोल्स, क्योंकि आपको पता है कि कोप 28 की मीटिंग होने वाली, तो सभी कंट्रीज अपनी कुछ गोल सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे road and transport authority of Dubai के द्वारा टारगेट सेट किया गया है कि वो अपना जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन है उसमें कार्बन एमिशन को जीरो कर देगा 2050 तक, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, अब एक रिपोर्ट पब्लिश हुई जिसका नाम है F D I market a service from UK Financial Times Limited, और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि दुबई में सबसे ज़्यादा एफ डी आई किस कंट्री से आती है। तो दुबई में सबसे ज़्यादा एफ डी आई आती है भारत से। सबसे ज़्यादा जो भारत के लोग हैं वो इन्वेस्ट करते हैं दुबई में अलग-अलग सेक्टर जैसे कि business services, consumer product, I T services etcetera. Next है एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी जो कि स्कॉटलैंड में है।
और इंडियन कॉन्सुलेट यूके, इन दोनों ने मिलकर एक हिंदी कोर्स को लॉन्च किया है, first open access course in Hindi language. और ये कोर्स किस पे होगा? क्लाइमेट सॉल्यूशन पे होगा, क्लाइमेट सॉल्यूशन पे होगा। नेक्स्ट है India gets approval to set up second hydro electric project in Nepal. तो इंडिया को, इंडिया की जो कंपनी है जिसका नाम है सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड, उसको फाइनली गवर्नमेंट ऑफ नेपाल ने अप्रूवल दे दी है कि वो सेकंड हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट नेपाल में बिल्ड कर सकता है, जिसका नाम क्या है? अरुण टू है, सॉरी अरुण थ्री है, और जिसकी कैपेसिटी है 900 मेगावाट की। ओके, नेक्स्ट, अब यूएसए चाहता है इंडिया नेटो प्लस का मेंबर बन जाए। अभी भारत की तरफ से कोई रिस्पॉन्स अभी आया नहीं है, लेकिन यूएस ने रिकमेंड किया है कि नेटो प्लस का मेंबर भारत बन जाए। नेक्स्ट है फ्रांस ने बैन की है अपनी डोमेस्टिक फ्लाइट्स को शॉर्ट रूट के लिए। तो फ्रांस क्या चाहता है कि अपना जो सिविल एविएशन सेक्टर है या एविएशन सेक्टर है उसमें कार्बन एमिशन को रिड्यूस करना चाहता है, इसलिए इसने कहा है कि कोई भी फ्लाइट जो टू आवर या फिर टू एंड हाफ आवर की है तो उनको आप उस रास्ते को आप तय करो रेलवे की मदद से। तो इस रूट की सारी डोमेस्टिक फ्लाइट्स जो हैं वो बैन कर दी गई हैं। ठीक, नेक्स्ट बात करेंगे हम एनएचपीसी मतलब एनएचपीसी लिमिटेड और वीयूसीएल मतलब विद्युत उत्पादन कंपनी लिमिटेड नेपाल, इन दोनों ने एमओयू साइन किया है और दोनों मिलकर बिल्ड करने वाले हैं फुकुट करनाली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, जिसकी कैपेसिटी 480 मेगावाट की होगी और करनाली रिवर पर इसको बनाया जाएगा उसके फ्लो को यूज करने के लिए। करनाली रिवर के बारे में सारी जानकारी हमने आपको सीए में डिस्कस की थी। नेक्स्ट है स्पोर्ट्स सेगमेंट। पहले हम यहाँ पे बात करने वाले हैं हमारे बैडमिंटन प्लेयर एच एस प्रणॉय के बारे में, क्योंकि ये पहले मैन हैं जिन्होंने इस टाइटल को जीता है, तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन जाती है। इंडिया के शटलर हैं एच एस प्रणॉय, इन्होंने मलेशिया मास्टर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का टाइटल जीता है। ये कहाँ हुई थी? कुआलालंपुर मलेशिया में हुई थी और इन्होंने डिफीट किया है चाइना की वोंग, चाइना के वोंग होंगयोंग को। एच एस प्रणॉय ऐसा करने वाले थर्ड नंबर के इंडियन बन गए हैं और पहले मेल बन गए हैं। इसके पहले सानिया नेहवाल और पीवी सिंधु ने मलेशियन मास्टर चैंपियनशिप का टाइटल अपने नाम किया था। नेक्स्ट है मैक्स वर्स्टैपन ने मोनाको ग्रैंड प्रिक्स का टाइटल जीता है, जो कि रेडबुल के ड्राइवर है। नेक्स्ट है अंबाती रायडू, जो कि सीएसके के खिलाड़ी हैं और इन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है आईपीएल से। रिसेंटली आईपीएल कंक्लूड हुआ है और इसमें पांचवी बार आईपीएल का टाइटल किसने जीता है? सीएसके। फाइनल जो मैच हुआ था वो चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटन के बीच में हुआ था और ये खेल कहाँ खेला गया था? नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में फाइनल मैच खेला गया था और चेन्नई सुपर किंग ने पांचवी बार इस टाइटल को जीता है। ऑरेंज कप उसे दिया जाता है जो सबसे ज़्यादा रन बनाते हैं और शुभमन गिल को ये दिया गया है। पर्पल कैप मोहम्मद शमी जिन्होंने सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं। Most valuable player Shubman Gill हैं। इमर्जिंग प्लेयर यशस्वी जायसवाल है और fair play award Delhi capital को दिया गया है। नेक्स्ट है thirteen hockey India sub junior men's national championship जो कि राउरकेला में खेली गई थी। फाइनल मैच उत्तर प्रदेश हॉकी और हॉकी एसोसिएशन ऑफ ओडिशा के बीच में हुआ था, जिसको उत्तर प्रदेश हॉकी जीत गया है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है हमारे लिए। हम बात करने वाले हैं मेंस जूनियर एशिया कप 2023 के बारे में। So men's junior Asia cup 2023 recently conclude हुआ है। ये हॉकी कप था। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में फाइनल मैच खेला गया था, जिसमें इंडिया इस टाइटल को जीत गया है और इंडिया सबसे सक्सेसफुल टीम है जिसने men's junior Asia cup hockey जीता है। और ये कंपटीशन कहाँ हुआ था? ओमान में खेला गया था। इसके पहले भारत ने 2004, 2018 और 2015 में भी इस टाइटल को अपने नाम किया है। उत्तम सिंह यहाँ पे प्लेयर ऑफ द मैच रहे हैं। Next, CAVA women's volleyball challenge 2023। तो यहाँ पे कावा कप जो कि वॉलीबॉल से एसोसिएटेड है, ये नेपाल काठमांडू में हुआ था। आठ टीम के बीच में यहाँ पे खेला गया और भारत इसको जीता है। भारत ने डिफीट किया है कजाकिस्तान को। नेक्स्ट बात करेंगे कुछ रिपोर्ट्स के बारे में। सबसे पहली बात है नीति आयोग की एनुअल हेल्थ इंडेक्स 2020 एंड 21। तो रिसेंटली नीति आयोग ने हेल्थ इंडेक्स को जारी किया है, जिसमें केरला, तमिलनाडु यहाँ पे बेस्ट स्टेट है लार्ज कैटेगरी में, जिन्होंने बहुत अच्छे तरीके से पैंडमिक के दौरान काम किया है। इस इंडेक्स को 2017 से नीति आयोग के द्वारा पब्लिश किया जा रहा है। आइए हम बात करते हैं सबसे पहले लार्ज स्टेट की कैटेगरी में केरला ने टॉप किया, फिर तमिलनाडु और तेलंगाना है। बॉटम पे कौन है? बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश है। स्मॉल स्टेट कैटेगरी में त्रिपुरा टॉप पर है और बॉटम पे कौन है? तो बॉटम पे है आपके यहाँ पे मणिपुर। यूनियन टेरिटरी पे टॉप में लक्षद्वीप है और बॉटम पे है दिल्ली। ठीक है, नेक्स्ट है साइंस एंड टेक। तो पहली बात करते हैं, ये है हमारे इसरो के चेयरमैन एस सोमनाथ। इन्होंने रिसेंटली अनाउंस किया है कि जुलाई में, मतलब नेक्स्ट मंथ जो है वो चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया जाएगा। और recently N S V zero one जो हमारी नेविगेशन सैटेलाइट है उसको श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया है। एक्सपोसैट, एक्सपोसैट का फुल फॉर्म एग्जाम में बन सकता है एक्सरे पॉलीमीटर सैटेलाइट, जो कि इसरो और Raman institute research centre Bengaluru की मदद से तैयार किया गया है। तो एक्सपोसैट को किसने डिजाइन किया है? Indian Space Research Organisation and Raman Research Institute Bengaluru ने तैयार किया है। ये भारत का पहला और वर्ल्ड का सेकेंड, भारत का पहला और वर्ल्ड का सेकेंड नंबर का पॉलीमीट्री मिशन है एक्सपोसैट। इसके पहले 2021 में नासा ने लॉन्च किया था। नेक्स्ट है जुगलबंदी चैटबॉट। रिसेंटली जुगलबंदी चैटबॉट को माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया है। अब ये क्या चीज़ है जुगलबंदी चैटबॉट? तो बेसिकली ये एक ए आई ड्रिवन चैटबॉट है, जुगलबंदी जिसका नाम है। हमारे जो ग्रामीण क्षेत्र में जो फार्मर्स होते हैं उनको कई समस्याएं होती हैं, हो सकता है कुछ इलिटरेट होते हैं जिनको टाइप करना नहीं आता, तो वो बोल के अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं और उनको आंसर भी मिल जाएगा। इसको डेवलप किसने किया है? A I for Bharat and I I T Madras ने तैयार किया है इस चैटबॉट को, जो कि दस अलग-अलग भाषाओं में अवेलेबल है। नेक्स्ट है फ्रेंच कंपनी जिसका नाम है एल्सटॉम। इसने यहाँ पे बिडिंग जीत ली है और ये हंड्रेड, हंड्रेड वंदे भारत ट्रेन को तैयार करेगा और ये जो बिड हुई है वो तीस हज़ार करोड़ रुपए की बिड है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे कुछ डिफेंस न्यूज़ के बारे में। तो पहली एक्सरसाइज है सुदर्शन शक्ति एक्सरसाइज 2023। तो recently Sapta Shakti command Indian army के द्वारा सुदर्शन शक्ति एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया। कहाँ पे? हमारा जो वेस्टर्न बॉर्डर है राजस्थान और पंजाब की, वहाँ पर इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया। नेक्स्ट है फोर्थ मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज जिसका नाम है कोमोडो। तो कोमोडो एक्सरसाइज चौथे नंबर का संस्करण है और कौन होस्ट कर रहा है इसको? इंडोनेशिया। और इंडोनेशिया में ये एक्सरसाइज होगी 4 जून से लेकर 8 जून के बीच में और इंडोनेशिया ने 47 नेशन को यहाँ पे इन्वाइट किया है एशिया पैसिफिक रीजन में चाइना की पावर को कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट है नेटो। नेटो ने लॉन्च की एक एक्सरसाइज जिसका नाम है आर्कटिक एक्सरसाइज। क्यों? प्रोटेक्शन ऑफ फिनलैंड के लिए, क्योंकि फिनलैंड जो है वो बाउंड्री शेयर करता है रशिया के साथ 1340 किलोमीटर की और इसको होस्ट कौन कर रहा है? सबसे नया मेंबर, थर्टी फर्स्ट नंबर का नेटो का मेंबर फिनलैंड। नेक्स्ट है banking exercise Patna. Patna become the first municipal corporation to use CBDC in the country. अब इस सीबीडीसी क्या है? तो कुछ समय पहले आरबीआई के गवर्नर के द्वारा ई करेंसी या ई रूपी को लॉन्च किया गया था। सीबीडीसी का मतलब है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी। तो Patna municipal corporation of Bihar ने अपने हेड ऑफिस से, मतलब अपनी कुछ ब्रांच से, हेडक्वार्टर से ई रूपी जनरेटेड जो आरबीआई का है उसका यूज़ करने की बात की है। नेक्स्ट बात करेंगे UPI transaction to dominate 90% of retail digital payment by 2026-27। तो रिसेंटली एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है, तो इंडियन पेमेंट हैंडबुक 2022-27 रिपोर्ट, इसमें कहा गया है कि 2026-27 तक यूपीआई जो ट्रांजैक्शन है वो पहुँच जाएँगे पर डे 1 बिलियन तक। 1 बिलियन, 1 बिलियन ट्रांजैक्शन हर डे में यूपीआई के द्वारा किया जाएगा। यूपीआई को 2016 में लॉन्च किया गया था। तो ये हमारे पूरे इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं। फटाफट से हम एक छोटा सा क्विज देखते हैं जिसमें 25 क्वेश्चन होंगे। आप अटेंड कीजिए और अपना स्कोर हमें कमेंट में बताइए। ओके, सो पहला क्वेश्चन है, India defeated which team to win the men's hockey junior Asia cup title. तो इंडिया ने जूनियर एशिया कप टाइटल जीता है पाकिस्तान को डिफीट करके, और ये चैंपियनशिप कहाँ हुई थी? ओमान में हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट है Morarji Desai National Institute of Yoga under the Union Ministry of AYUSH has organise a mega yoga festival in which city. तो योगा फेस्टिवल कहाँ हुआ था? आंसर हो जाएगा हैदराबाद में, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है खैबर। खैबर किस कंट्री की बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी रेंज 2000 किलोमीटर की? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर खैबर ईरान की बैलिस्टिक मिसाइल का नाम है। नेक्स्ट है Internet and Mobile Association of India के 2 साल के लिए चेयरमैन कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा हर्ष जैन बने हैं, जो कि ड्रीम इलेवन के को फाउंडर भी हैं। नेक्स्ट है confederation of Indian industry CII के प्रेसिडेंट किसे बनाया गया है? तो सीआईआई के प्रेसिडेंट बने हैं R Dinesh, option D. National tiger conservation authority के द्वारा 11 मेंबर की कमेटी बनाई गई है चीता प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी। इस कमेटी के हेड कौन है? तो इस कमेटी के हेड है Rajesh Gopal, option D. This is also very important question. Who has won the men's single title of Malaysia Master 2023 at the Kuala Lumpur? तो आंसर हो जाएगा H S Prannoy, option A.
नेक्स्ट है who has won the Superbet Rapid and Blitz Poland 2023? तो ये चेस चैंपियनशिप है और ये जीती है मैग्नस कार्लसन ने, ऑप्शन सी। कॉप 28 के अध्यक्ष की सलाहकार समिति में सेवा के लिए किसे चुना गया है? तो एडवाइजरी बोर्ड में किसे चुना गया है? मुकेश अंबानी। ये केवल और केवल एकमात्र इंडियन है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है who has recently created a Guinness World Record by singing Shri Ramcharitmanas for 138 hours 41 minute and 2 seconds. So answer हो जाएगा doctor Jagdish Pillai from Varanasi, UP. CBC कौन बन गए? तो सीबीसी बन गए हैं Praveen Kumar Srivastava, option C correct हो जाएगा। नेक्स्ट है बांद्रा वर्सोवा सी ब्रिज का नाम किसके नाम पे रखने की बात महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के द्वारा की गई है? तो Veer Savarkar, option B correct है यहाँ पे। नेक्स्ट है Union government has extended the Atal Bhujal Yojana for the period of 2 years. In which year Atal Bhujal Yojana was launched? तो कब इसे लॉन्च किया गया था? 2019 में इसे लॉन्च किया गया था, ठीक है, option C. Monaco Grand Prix किसने जीता है? तो मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जीता है मैक्स वर्स्टेपन ने, Max Verstappen, option C correct हो जाएगा। आवती राय, Ambati Rayudu has announce his retirement from the IPL. ये किस टीम के लिए खेलते थे? पहले ये एमआई के लिए खेलते होंगे, लेकिन अभी तो फिलहाल ये सीएसके के लिए खेलते थे, ऑप्शन ए। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने स्माइल एम्बेसडर किसे बनाया है? तो स्माइल एम्बेसडर बनाया सचिन को, option C Sachin Tendulkar. MD and CEO UCO bank के कौन बन गए हैं? तो अश्विनी कुमार बन गए हैं, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है Central Asian Volleyball Association CAVA women volleyball challenge cup Kathmandu में हुआ था, इस टाइटल को किसने जीता है? तो कजाकिस्तान को डिफीट करके भारत ने जीता है, ऑप्शन ए। एक्सपोसेट इंडिया का पहला पॉलीमेट्री मिशन किसके द्वारा बिल्ड किया गया है? तो इसरो, ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? ISRO, C. Next reward programme किसके असिस्टेंट से चल रहा है? तो आंसर हो जाएगा World Bank, option A correct है यहाँ पे। नेक्स्ट मोघरा स्कीम किसके, किस राज्य की है? तो मोघरा स्कीम है उड़ीसा राज्य की, ऑप्शन सी। नमो शेतकरी महासम्मान योजना किस राज्य सरकार ने लॉन्च की है? तो आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, ऑप्शन ई करेक्ट है यहाँ पे। नेक्स्ट है सेंजू 16 मिशन, जिसके अंतर्गत 3 एस्ट्रोनॉट को या ती-, 3 क्रू मेंबर को भेजा जा रहा है स्पेस में, तो आंसर हो जाएगा ये चाइना का मिशन है, option B. Next, which country will host an oil and gas conference from 19 June to 23rd in hope of attracting energy companies particularly from India? तो ऑयल एंड गैस कॉन्फ्रेंस कहाँ पर आयोजित होगी? सूरीनाम में, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी। टीसीएस के सीईओ कौन बन गए हैं? तो टीसीएस के सीईओ बन चुके हैं यहाँ पे K Krithivasan, option D. This is the question of the day, who has been elected as the vice president of WMO? चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, इन चारों में जो भी सही है वो आप हमें कमेंट में बताइएगा अपने स्कोर के साथ। ओके, आज का जो सीए होगा वो हम कल के सेशन में डिस्कस कर लेंगे। तो मिलते हैं seven A M tomorrow. Take care and bye bye.